इन लोगों को कितना भी कह लो, कितना भी क्रिटिसाइज़ कर लो, कितने भी कमेंट कर लो, मजा लिए जो लोग सुधरने का नाम ले रहे हो, डे बाय डे ऐसा डाउनफॉल शुरू हुआ है, ऐसा शनि लगा है ना इनकी ज़िंदगी में कि इनकी ज़िंदगी के डाउनफॉल शुरू हो गए हैं, सबके व्यूज़ पे कमी आ गई है। और अब तो दो दो तीन तीन जिस जिसका अल्टरनेट डे पर व्लॉग आते थे उसके तीन तीन दिन में उसके व्लॉग आने लगे हैं। अब भैया शनि से शादी करिए तो शनि तो लगेगा ही ना साथ में, तो शनि तो अपने आप ही साथ में आ गया। और इसी स-, फनी ने और क्या क्या किया है चलिए आपको बता। Hi friends, welcome back to my channel. Channel में न्यू है तो चैनल को subscribe कर लें और साथ ही साथ बेल आइकन प्रेस कर दें, जिससे कि हमारे आने वाली video की नोटिफिकेशन आपको पहले ही मिल जाए। मैडम का व्लॉग तो आपने देख ही लिया है। पहला जो व्लॉग था वो पूरा फुल्ली डेडिकेटेड इस चीज़ के लिए था कि बस कैसे भी करके जो भी रूमर्स थे, जो भी लोगों ने एलिगेशंस लगाए थे या लोगों ने जो भी क्रिटिसाइज़ किया था, या मेरी भाषा में कहो तो वो सही सवाल थे, सही उनके आंसर थे, क्वेश्चन पूछे गए थे। और ये भी था कि उनसे सवाल उठाए गए थे कि ऐसा एक्चुअली क्यों है, आपके साथ ही ऐसा क्यों है, क्या आप सुपर वुमेन हैं, क्या आपको जो है सारी चीज़ें जो है ना बिल्कुल डिफरेंट होती है दुनिया से, सारी अजीबो गरीबो चीज़ें तो आपके साथ ही क्यों होती है। तो चाहे वो फिर, फिर प्रेगनेंसी को लेकर हो, चाहे फिर वो डिलीवरी को लेकर हो, चाहे फिर वो बच्चे के बाद में बातें हों, जितनी भी बातें हो ना उनको सबको वैलिडेशन की ज़रूरत है मैडम को। तो जा जा के यहाँ यहाँ वहाँ वहाँ, तो ये इस तरीके से इन्होंने अपने बच्चे का बर्थडे सेलिब्रेट करा है। सेलिब्रेशन नहीं है ये, एक्चुअली वैलिडेशन है। मतलब अपने उन सवालों के जवाब आपको ज़बरदस्ती देने की आपको क्या ज़रूरत है सफाई देने की, अगर आपके मन में कहीं पर भी ऐसी नहीं है और आपको रत्ती भर फ़र्क नहीं पड़ता इस चीज़ के लिए कि कौन क्या कह रहा है, कि बच्चा क्रॉल नहीं करता है या बच्चा स्लो है या आपकी प्रेगनेंसी ऐसी थी या प्रेगनेंसी सच्ची थी या झूठी थी, क्या रियली में आपको उस चीज़ से फ़र्क पड़ता है? ये तो आपने साबित कर दिया कि वाकई में आपको फ़र्क पड़ता है। इसलिए आप जा जाके उन्होंने आपने ये नया तरीका निकाला कि मैं गिफ्ट बनाऊंगी, उनसे जाऊंगी, इनसे जाऊंगी। फिर चाहे मैं आपने आज तक जिस डॉक्टर के बारे में मैंने नाम नहीं बताया था, मैंने ये नहीं दिखाया था मैं कौन से डॉक्टर के जा रही हूँ, मैंने शूट नहीं किया, मैंने जिक्र नहीं किया, क्या नाइन्थ मंथ में क्या ऐसा नहीं होगा कि कम से कम ये बीस बार नहीं गई होगी? भाई मैंने तो देखा है नाइन्थ मंथ में कम से कम बीस विजिट तो हो ही जाती हैं एवरी लेडी की, और प्रॉब्लम होती है तो उससे ज़्यादा भी हो जाती है और नहीं तो बीस से कम भी हो जाती है, पर बीस तो लगभग हो ही जाती है। पूरे नौ महीने में इतने दिन होते हैं और बीच बीच में जैसे वो बुलाते हैं, और जब आठवां महीना लग जाता है तो एवरी फिफ्टीन डेज़ में वो बुलवाते हैं। चलो भाई ये सुपर वुमेन होंगी, नहीं गई होंगी। और मैं ये भी नहीं कहती कि ज़रूरी नहीं है कि बीस ही बार आपकी विज़िट हो, पर ऐ-, ऐसे तो होता ही है ना कि जब जब वो विज़िट कराने के लिए बुलाते हैं या वो टाइम शेड्यूल देते हैं तब तब आपको जाना ही पड़ता है। पर मैडम ने क्या पूरी नाइन्थ मंथ की प्रेगनेंसी, एक्चुअली इनकी नाइन्थ मंथ की थी नहीं, इनकी तो आठ मंथ की थी, तो आठ मंथ में इन्होंने आठ बार भी ये नहीं दिखाया कि ये आठ बार डॉक्टर के गई हैं। लेकिन अब इनको सब चीज़ों की वैलिडेशन देने की ज़रूरत है। भाई साहब सबको वो पैकेज बनाया, ये करा कि हम ऐसे करेंगे वैसे करेंगे, फिर कुरान खानी करा लिया कि हम इस तरह से करेंगे, ग्रैंड लेवल पर सेलिब्रेशन कर सकते थे। आपके पास तो इतना अल्लाह ताला ने दिया है कि आप पूरा प्रॉपर तरीके से हकीका भी सब कुछ कर सकते थे और सारी चीज़ें हकीके की तरह से सब सारा परफॉर्म कर सकते थे। कोई लॉकडाउन थोड़ी ना चल रहा है कि जो लोग नहीं आते, पर हाँ लोग आएंगे आपके बुलाने से तभी तो ना। अभी तो आपकी चालू अपी गई थी ना बीच में किसी के हकीके में, किस तरह से सेलिब्रेशन किया था। अब आप देख लेना जब उनका बर्थडे आएगा तो वो कैसे सेलिब्रेशन करेंगे। अभी तो जस्ट उन्होंने हकीका सेलिब्रेट किया है, जबकि उनका बच्चा भी बहुत ही ज़्यादा छोटा है। तो ये बहुत ही ज़्यादा गलत एक्सक्यूज़ है कि बच्चे को कुछ याद नहीं रहेगा। तो रियली में बच्चे को तो बहुत कुछ याद नहीं रहेगा। जो चल रहा है, जो जिस तरह से आपने मनाया इस तरह से बच्चे को याद रहेगा क्या? या जो अभी आप कर रहे हो, या पिछले जब उसका एक मंथ से आप केक काटते आ रहे हो, किस तरह से आपने नाम रिवील किया। हाँ, अगर वो वीडियोस पड़ी रहेंगी तो क्या भाई ग्रैंड लेवल पे अगर सेलिब्रेशन करते फर्स्ट बर्थडे का, तो क्या वो video नहीं पड़ी रहती youtube पर? तो क्या वो नहीं देख सकता था? अगर आप ये कह रहे हो कि हमने तो ये मेमोरी के लिए बनाया, तो क्या ज़रूरत थी इस तरह से नाम रिवील करने के? सीधा साधा सा नाम रिवील कर देते, अपने मम्मी पापा से बुलवा दिया होता कि भाई बच्चे का ये नाम है और ठीक हो जाता। नहीं, सबके हाथ में ये बनाया, वो सब जो आपने किया है वो उसको भी तो मैं यही कहेंगे कि वो सब ड्रामा ही था, और अभी ये थोड़ा सा ड्रामा और कर लिया होता। पर नहीं, आपको ग्रैंड लेवल पे करना नहीं था, आपके, आपको लोगों के कांटेक्ट में नहीं आना था, आपको लोगों को अपने घर नहीं बुलाना था। अब आपने इतने शो किए हैं, रियलिटी शो भी किए हैं और इतने सारे लोगों के साथ रहे। देखो भारती, मैं कह रही हूँ भारती हो गई, संभावना हो गई, इनके तो इनसे पुराना नाता है, व्लॉगर्स भी हैं और वो डे, डेली लाइफ वो भी अपलोड करते हैं, डेली लाइफ ये भी अपलोड करते हैं। गौहर खान है, वो भी व्लॉगर हैं, अभी रिसेंटली उनके साथ कॉन्टैक्ट रहा इतने लंबे टाइम तक इनका। तो क्या ऐसे लोगों को बुलाकर सेलिब्रेशन नहीं हो सकता था? क्या फाइव बी एच के में इतना भी नहीं था? अरे भाई वहाँ ना करते, अपने नीचे सेलिब्रेशन कर लेते। जब क्या ऐसे क्या सोसाइटी में क्या सेलिब्रेशन नहीं होते हैं कि नीचे जो है अरेंजमेंट करा दिए जाते हैं अच्छे खासे, और इनके तो सारा स्पॉन्सर्ड ही हो जाता। पर नहीं, इन्होंने कुछ करना ही नहीं था। एक्चुअली इन्होंने तो वैसे ही मनाया जैसे इनको मनाना था, यानी कि जैसे होता था। बस ये बात है कि इस बार ये सारे के सारे जो ना पलटन को लेके बीस बाईस लोगों को लेके टेबल नहीं लगवाई इन्होंने। वो क्या है ना, पिछली बार ऐसा हुआ था ना, बीस बाईस लोगों को देखकर टेबल लगाने से होटल वालों ने इनको मना कर दिया था कि आप तो पूरी बारात को उठा के ले आते हो। याद होगा ना आपको क्या व्लॉग में क्या कह दिया था कि पूरी की पूरी बारात को आप उठा कर ले आते हो, तो इतनी टेबल हमारे पास अवेलेबल नहीं। फिर ढाक के तीन पात और वही मुल्ला की दौड़ मस्जिद तक तो पहुँचे, वही जहाँ पे हमेशा जाते हैं। अब हमेशा जाते हैं तो भाई उन्होंने तो मरता क्या ना करता, जब आ ही गए हैं तो चलो अरेंजमेंट करो, क्योंकि भाई उनको भी तो फ़ायदा होने वाला है जब इतने सारे लोग आए हैं तो, तो वहीं वहाँ पर पहुँचे। और अच्छा भाई हर बार अगर वहीं जाएंगे तो फिर लोग कहेंगे तुम्हारा तो बस यही है कि यहीं तक ही आ जाते हो हर बार यही। तो इन्होंने सोचा कि ये सब ना करके घर पर ही कर लेते हैं। एक दिन कभी किसी का भी ऐसा दिखाया कि क्या हो रहा है क्या नहीं हो रहा है। अब ये जो डिनर के लिए गए ना, ये भी ये वहीं गए हैं जहाँ पे ये हर बार जाते हैं, नहीं तो रेस्टोरेंट वाले इनको आने तक नहीं देते हैं। ये सोच कर के इतने सारे लोग हैं, दो चार लोगों को ये और बुला लेते हैं, दो तीन इनके एडिटर हो गए हैं, तो ये कुल मिला के इतने सारे लोग हो जाते हैं कि वहाँ पे लोगों का खुद का ही इनका इतना क्राउड हो जाता है। तो ये सारा अरेंजमेंट है अपनी सोसाइटी में भी ये कर सकते थे, सोसाइटी हॉल भी होते हैं और फिर अपना वहाँ पे नीचे भी इतना सारा जगह होती है कि इतनी बड़ी सोसाइटी है जहाँ पे ये फ़ोटोशूट वगैरह करते रहते हैं। तो क्या ये इंतज़ाम नहीं कर सकते थे? दो चार लोगों को जिनको भी ये जानते हैं उनको तो कम से कम बुलाया होता, जो कि साथ में इन्होंने जिनके काम किए हैं, जो भी बड़े बड़े youtuber हैं, हमने देखा था जब रमज़ान चल रहे थे तो उस रमज़ान के दौरान में एक दूसरे के यहाँ पे रोज़ा इफ्तार कराया जा रहा था, तो लोग आ जा रहे थे, तो वो बड़ा अच्छा लग रहा था गेट टुगेदर होना, इनका मिलना जुलना, सारे लोग मिलते थे। जैसे कि आपने देखा होगा अली गोनी ने किया था तो वहाँ पे सब गए थे। कभी कभी रुबीना दिलेक भी इन लोगों में शामिल हो जाती है, कभी कभी भारती अपने घर जैस्मीन को बुलाती हैं, शहनाज गिल को बुलाती हैं। और अभी रिसेंटली हमने देखा है संभावना सेठ जो है कविता कौशिक के यहाँ पे गए हैं, लेकिन इनका किसी से कोई नाता नहीं है, ना लेना एक ना देना दो। तो भाई क्या करेंगे, अपनी मंडली के साथ ही करेंगे और वही करेंगे जो ये हमेशा से करते आ रहे हैं। नया क्या किया, बस इन्होंने ये किया है कि कुरान खानी कराई है, which is good, बहुत अच्छी चीज़ है जो कि करानी भी चाहिए। लेकिन उसके लिए भी अगर ये नहीं, यहाँ पे ना बच्चे बुलाकर कहीं भी किसी भी मदरसे में जस्ट एक कॉल करके और वहाँ पे पैसे प्रोवाइड करा के करा दिया जाता तो वहाँ बच्चों का खाना बनता है। अब देखो भाई, यहाँ जो आए हैं वो दस बारह बच्चे आए हैं, लेकिन मदरसे में तो उससे ज़्यादा बच्चे रहते हैं। तो मेरा कहने का मतलब ये है, अब आप लोग कहोगे कि तो फिर यहाँ कराया वहाँ कराया, उसमें गलती क्या है? गलत नहीं है, बस ये जस्ट एक सजेशन है कि यहाँ जो आए हैं दस बारह बच्चे आए हैं, जो दस बारह बच्चों को इन्होंने खाना पीना खिलाया है, बांटा है और कुछ कुछ पैसे भी लिफाफे में डाल के दे दिए जो कि फ़नी से दिलवाए थे। लेकिन अगर ये इंतज़ाम उनके वही मदरसे में कराया गया होता तो वहाँ पे जितने बच्चे हैं इनके पैसों से उन सारे बच्चों को अच्छा खाने को मिल जाता और ये जो दुआएं और ब्लेसिंग जो यहाँ पे घर पे मिली है वो तो वहाँ से भी मिल जाती, कुरान खानी भी हो जाती, बच्चे के नाम की दुआ भी हो जाती। लेकिन इनको हर चीज़ का ड्रामा करना है, वो पैकेज फूड देना है और फिर उनको पैक कर करके पैसे देने हैं, फिर वो पैकेज फूड देने हैं। दस बारह बच्चों के लिए कहाँ दस बारह बच्चे का खाना और कहाँ पे जो है ढाई सौ तीन सौ जो भी बच्चे होंगे उनका खाना, तो वो कैसे बराबर हो सकता है? तो सोच कर देखो, जितने ज़्यादा बच्चे खाएंगे उतना ज़्यादा सवाब नहीं मिलेगा। चलिए, मुझे कुछ पॉइंट्स आपके साथ शेयर करने थे तो जो मैंने इसमें शेयर किया, और आखिर में मैं उस पॉइंट पर बात करती हूँ जो जिसकी वजह से एक्चुअली मैंने ये पॉडकास्ट जल्दी जल्दी में बनाया है। तो बात यह है कि अभी रिसेंट व्लॉग हमने देखा जो हमारी जो है मैडम का आया था, तो मैडम के व्लॉग में हमें देखने के लिए मिला कि जब उनको गिफ्ट दिए जा रहे थे, उस पर डेडिकेटेड पॉडकास्ट मैं डेफिनेटली बनाऊंगी अभी, लेकिन हमें कुछ कुछ पॉइंट आपके साथ शेयर करने थे। तो उसमें जब ये हमारे बहुत ही ज़्यादा चालू बनते हैं ना, निब्बा निब्बी, वैसे तो ज़रूरत पड़ने पर निब्बा निब्बी बन जाते हैं और ज़रूरत पड़ने पर बहुत ही ज़्यादा शातिर बन जाते हैं। तो फिर वही घटिया हरकत की है फ़नी ने, मतलब ये अपनी हरकतों से बाज बिल्कुल भी नहीं आ रहे हैं। यहाँ रह के मतलब वो कहते हैं ना, सौ गंवारों के एक गंवार हैं, तो ये सेलिब्रिटी के घर में आके अपने आप को सुधारने के बजाय ना और डे बाय डे और नीची गिरी हुई हरकतें करते रहते हैं। अब आप एक बात बताइए, कहीं मस्जिद बन रही थी और मस्जिद में आप अगर दे रहे हो तो क्या उसका तमगा बनाकर उसका मेडल लेना चाहोगे क्या? अपने गले में लटका के मेडल बनाकर घूमोगे क्या? मैं आपको बताऊं, इतनी जगह मस्जिदें बनती हैं और जहां भी हमारे यहाँ से सुनने को मिलता है कि यहाँ में मस्जिद तामील हो रही है, यहाँ पे मस्जिद तामील हो रही है, तो जितना अपने से बन पड़ता है उतना हम दे देते हैं। लेकिन ऐसे देते हैं कि ना ही हमें रसीद की ज़रूरत है, ना ही हमें किसी और चीज़ की ज़रूरत है, क्योंकि हम उन पर ट्रस्ट करते हैं और हम तो अल्लाह के नाम से निकाल कर दे रहे हैं। तो हमने जैसे नीयत कर ली तो बस वो सवाब हमें लग गया। जिस सवाब के लिए दिया जाता है ना पैसा, वो सवाब हमारे नामे अमाल में लिख देता है अल्लाह ताला, जैसे ही हमने नियत कर ली और उसके बाद हमने उनको जो भी आने वाले होते हैं उनको दे दिए जाते हैं और वो मस्जिद में उसको लगा दिया गया होता है। और जब जब वहाँ पे ये कहते हैं ना दुआएं होती है या कुछ भी होती है, ये तो बिल्कुल सही कहा इन्होंने कि उसका सवाब बहुत ज़्यादा लगता है, तो उसका सवाब जो है बच्चों को लगेगा। दूसरा काम ये क्या कर सकते थे कि जो कुरान होता है ना तीस सपारे वो हो गया, या यासीन शरीफ के जो भी बंच हो गया, यानी कि बीस यासीन हो गई या चालीस यासीन हो गई, वो ख़रीद कर मस्जिदों में मदरसों में दिया जा सकता है, जिससे कि जैसे जैसे जब वो बंदे पढ़ेंगे तब तब उस बंदे के जिसके बंदे के नाम की वो तकसीम किया गया है या दिया गया है मस्जिद में, वो तब तब उसको ज़िंदगी भर उसका सवाब मिलता रहेगा। लेकिन उसको ये कहा है अल्लाह ताला ने कि एक हाथ से दो दूसरे हाथ को पता ना चले। लेकिन ये क्या बात हुई कि इन्होंने ये कहा है कि हमने एक काम किया है जो कि बहुत अच्छा काम है, और हमने क्या किया है कि हमने पच्चीस हज़ार रुपये एक जगह मस्जिद बन रही थी उस मस्जिद की तामील के लिए दे दिए हमने पैसे। अच्छा भाई, मस्जिद की तामील के लिए पैसे तो दे दिए, लेकिन उसकी रसीद भी ले लिया आपने और रसीद पर नाम लिखवा लिया और उस रसीद को फ्रेम में जड़ा कर तुमने एज ए गिफ्ट उसको दिया। ये तुम्हें शर्म नहीं आई ये सारी घटिया हरकत करते हुए? जो लोग मस्जिद के लिए पैसा इकट्ठा करते हैं ना, वो लोग प्रॉपर तरीके से रसीदें भी बनवा कर रखते हैं और वो लोग अपने एंड से देते हैं ये सोचते हुए कि एज ए प्रूफ आपके पास रहेगा कि हाँ ये पैसा मस्जिद के लिए ही इकट्ठा हो रहा है। लेकिन ये तो अपने अपने ट्रस्ट की बात है, क्योंकि हमने जैसे मैंने पहले कहा कि आपने नियत कर ली देने की, वो अल्लाह के नज़र तुरंत ही हो गया तो ठीक है, लेकिन वो फिर भी अपनी तरफ से कोशिश करते हैं। तो वो बहुत ही छोटी सी एक रसीद बनी हुई होती है, जैसे छोटी सी एक डायरी होती है ना, उस तरह की प्रिंटेड रसीद होती है, ना कि बड़ा इतना बड़ा ये मेडल टाइप का बना के उसको फ्रेम करवा के न, अपने घर में कौन रखता है और कौन किसी को ऐसे गिफ्ट करता है। आपने दे दिया था, आप वो रसीद भी अगर ऐसे दिखा देते ना कि चुपचाप उसको बिना व्लॉग में शूट किए हुए कि हमने ऐसे ऐसे पच्चीस हज़ार रुपये मस्जिद बन रही थी हमने ruhaan के नाम के दे दिए, तो वो भी इतनी ही बात होती, उसका भी उतना ही लगता, इसका भी इतना ही लगा। लेकिन बाकायदा उसको बता रहे हो, जता रहे हो, व्लॉग शूट कर रहे हो, जताना तो है ही इनको बहुत ही गलत है, इनको जताने की बहुत ही गंदी आदत है। जताने के बावजूद भी उसको शीशा लगा के एज अ फ्रेम करवा के लेकर आए हो कि अपने घर में टांग लो, और फिर क्या कहती है ज़िंदगी भर इसका सवाब मिलेगा हमारे ruhaan को, हमारे ruhaan की लंबी उम्र होगी। वो तो ठीक है, लेकिन तुम ये जो कर रहे हो, तुमने जो ये घटिया हरकत की है कि उसको फ्रेम करा कर उसको एज ए गिफ्ट प्रेजेंट किया है, वो तुम्हें शर्म नहीं आई बिल्कुल भी? वो तुम्हारे अल्लाह के नज़र हो जाएगी, आप तुम्हें सवाब मिल जाएगा या उस बच्चे को ऐसा सवाब मिल जाएगा तुम्हारी इस घटिया हरकत की वजह से। बहुत सारी जगह ऐसा होता है कि इस तरह की जो ना कुछ प्रिंट करा लेते हैं, जिससे कि एज ए रसीद ये तब होता है जैसे कि कोई निकले हैं राह में और जितने भी जान पहचान वाले हैं उनके यहाँ से एड्रेस ले लेते हैं और ये चले जाते हैं कि भाई वहाँ चले जाना, वहाँ चले जाना, वहाँ चले जाना, जिससे कि कोई हमारे घर पर आया हुआ है तो सामने वाले बंदे को, देने वाले बंदे को ये एश्योरिटी हो कि हाँ ये वाकई मस्जिद की तालीम हो रही है और ये मस्जिद के लिए जा रहा है। तो उसमें सा-, कई सारी चीज़ें प्रिंटेड होती है। तुम जा बाकायदा जाके मस्जिद में देकर आए हो और उन्होंने चलो तुम्हें रसीद दे भी दी एक तरीके से, तो क्या ज़रूरत थी तुम्हें उसको फ्रेम करा कर और टांगने की और फिर उसको व्लॉग में दिखाने की और शूट करने की और ये देने की कि ये है और वो है और ये देख लो इस पर नाम भी लिखा है, और बल्कि उसमें उर्दू में नाम लिखा हुआ था, वो भी पढ़कर बता रहे जनाब ruhaan और पच्चीस हज़ार रुपये। तो ये sharmnak harkat करते हुए तुम्हें शर्म नहीं आई? तो ये पॉइंट था जो मुझे आपके साथ शेयर करना था। बहुत सारे जो मेरे मुस्लिम भाई बहन हैं वो इस बात को समझेंगे कि ये सारी चीज़ें बहुत ही नाहक बेकार थी, बिल्कुल बिल्कुल घटिया हरकत थी। जिन मेरे हिंदू भाई बहनों को नहीं पता था, तो ये उनके लिए एक पॉइंट था जो मुझे आपके सामने पेश करना था। I hope आपको पसंद आया हो। पसंद आया हो तो प्लीज़ लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा। चैनल पे पहली बार आए तो subscribe कीजिएगा। मिलती हूँ एक और अच्छी सी video के साथ। टिल then bye bye, अल्लाह हाफिज़, टेक केयर।